तो आज हमारा क्वेश्चन है find the value of k किसकी वैल्यू निकालने में k if x equal to कितना है? टू है वाई इक्वल टू थ्री है। एक्स की वैल्यू हमें कितना गिवन है? टू और वाई थ्री देखो हमें एक्स इक्वल टू दे रखा पहले से टू और वाई इक्वल टू ऑलरेडी पहले से थ्री है। अब हमारे पास के की वैल्यू नहीं क्या है question k plus one into x है माइनस टू के प्लस थ्री और वाई माइनस वन ये है इक्वल टू ज़ीरो। अब k की वैल्यू निकालें तो यहाँ तो k plus one तो ऐसे रहेगा, x या कितना आ जाएगा हमारा टू है तो टू आ जाएगा माइनस। अब टू के प्लस थ्री तो ऐसे रहेगा, y की जगह हमारा कितना दे रखा three minus one equal to zero. अब देखो ये कैसे होगा, अब इसको मल्टीप्लाई करें तो टू के प्लस टू हो जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई होगा दोनों तो माइनस। अब पहले इसको माइनस कर लो, अगर हम टू के प्लस थ्री यहाँ पे माइनस हो जाएगा तो ये भी टू रहेगा इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। अब ये टू के प्लस टू तो ठीक है, अब ये टू फोर के प्लस सिक्स हो जाएगा, पहले टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स इक्वल टू ज़ीरो। अब के को एक तरफ ले आओ तो टू के आगे आ जाएगा माइनस फोर फोर के, यहाँ सिक्स है ये पीछे जाके minus two k two sorry देखो के को एक तरफ लाए तो यहाँ प्लस था माइनस हो जाएगा, फोर में टू गए माइनस टू के बचेगा और यहाँ सिक्स में टू गए फोर, तो के इक्वल टू आ जाएगा फोर अपॉन माइनस टू, इसको काटोगे तो आंसर माइनस टू आएगा क्योंकि हमारा माइनस में, तो के इक्वल टू कितना आ गया माइनस टू आ गया हमारा, ओके।